नमस्कार दोस्तों, BR Health Solution में आपका स्वागत है वैसे तो बासी चीजों का सेवन सेहत के लिए हानिकारक माना जाता है लेकिन हर एक बासी चीज सेहत के लिए नुकसान दायक नहीं होती अगर हम बात करें चावल की, तो बासी चावल खाना शरीर के लिए नुकसान दायक है क्योंकि ये पेट की अंदर गैस की समस्या करते हैं ऐसे ही अगर आप बासी चाय पीते हैं, तो वो शरीर की अंदर एसिट की मात्रा को बहुती बढ़ा देती है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर कोई बासी चीज खराब ही होती है आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप सुबह उठते ही बासी रोटी खाते हैं, तो वो शरीर के लिए क्या-क्या फाइदे कर सकती है क्यूंकि बासी रोटी के अंदर ऐसे पौशिक तत्व है जो शरीर की 10 बिमारियों को इलाज कर सकते है और ऐसी कौनसी बिमारिया हैं जो आपके शरीर से खत्म हो सकती है बासी रोटी के फाइदे जो मैं आपको बताने वाली हूँ, उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ, जिस बासी रोटी की हम बात कर रहे हैं, वो रोटी आठ घंटे से जादा बासी नहीं होनी चाहिए, अगर रोटी आठ घंटे से जादा बासी है, तो ऐसी रोटी को खाने स से प्राब्लम हो गई है लेकिन कॉमन प्राब्लम का मतलब यह नहीं कि यह एक आम समस्या है यह बहुत ही बड़ी समस्या है क्योंकि डायबटेज के अंदर इंसान का पूरा शरीर अंदर से खोकला होना शुरू हो जाता है और डायबटेज में अपने शुगर के लेवल को करना चाहते हैं तो उसके लिए बासी रोटी एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है अगर आप सुबह उठते ही सबसे पहले बासी रोटी का सेवन करेंगे और साथ में एक गिलास सिंपल दूद लेंगे तो इससे आप अपने डायबेटेस को कंच्रोल कर सकते हैं यानिकि जब अच्छा तरीका है अगर आप अपनी डायबेटेस को कंच्रोल में रखना चाहते हैं दूसरा फाइदा है हाई ब्लड प्रेशर के रोग्यों के लिए क्योंकि आज कल हाई बीपी की समस्या कॉमन है तो दोस्तों जिसका बीपी हाई है उसका सबसे बढ़िया इलाज है बास कर सकते हैं इतना ही नहीं बासी रोटी का सेवन करने से हमारे पेट के समस्याएं दूर होती है अगर आपके पेट में ज्यादा एसे या फिर गैस बनती है तो आप सुबह उठते ही बासी रोटी का सेवन करें वो भी दूद के साथ तो इससे आपके पेट की समस्याएं दू को देती हैं क्योंकि 8 घंटे पड़े रहने से इसमें ऐसे तत्व पैदा होते हैं जो शरीर के लिए फाइदे मन्द हैं तो दोस्तों यह हैं बासी रोटी खाने की कुछ फाइदे इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेयर केजिए और सब्सक्राइब केजिए साथी साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सके धनेवा दोस्तों